Hello friends, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our youtube channel Shikshaalaya. तो आज हम बात करेंगे NCERT books के बारे में। जैसे कि आप सभी जानते हो NCERT books बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपके CTET में। तो और देखिए, जितने भी चैनल्स ले लीजिए, ऑनलाइन ले लीजिए या ऑफलाइन कोचिंग ले लीजिए, वहाँ सबसे पहले बुक्स में जो रिकमेंड किया जाता है आपको वो की जाती हैं NCERT books. अब ये NCERT इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं आपके एग्जाम में, तो कुछ ना कुछ तो इनमें ऐसा होता होगा, ठीक है। तो सबसे पहले आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि NCERT ही क्यों पढ़ें, ठीक है, और दूसरी बात करेंगे कि NCERT kaise padhe। देखिए, सबसे ज्यादा जरूरी होता है किसी भी बुक को जब आप पढ़ते हो तो आपके मन में दो क्वेश्चंस हमेशा अराइज होने चाहिए, हमेशा उठते रहने चाहिए कि हम ये बुक क्यों पढ़ रहे हैं और हमें ये बुक पढ़नी कैसे है, ठीक है। तो अगर आप इन दोनों क्वेश्चंस को ध्यान में रख के चीजों को करते हो तो 99% आपका सिलेबस भी कंप्लीट होता है, आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल भी ठीक होता है और आपको चीजें इजीली इजीली समझ आती हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे NCERT के बारे में कि NCERT इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। देखिए, NCERT का जो लेवल है वो बहुत इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनती है अगर आप ठीक से पढ़ते हो तो, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं कि NCERT हम क्यों पढ़ते हैं, क्योंकि इससे एक अंडरस्टैंडिंग लेवल बिल्ट होता है हमें। एक अगर आप ठीक से पढ़ते हो तो ठीक से आपकी स्टोरी टाइप में एक अंडरस्टैंडिंग लेवल बनता है, जो कि आपका मेरे हिसाब से अगर आप पढ़ते जाते हो तो कभी खत्म नहीं होगा, ठीक है। जो, जो लेवल वहां से बिल्ट हो जाएगा वो लेवल आपका किसी भी बुक से बिल्ट नहीं हो सकता, ठीक है। तो वहां पर एक इस तरीके से आपको समझाया हुआ होता है कि आप चीजों को इजीली डील कर सके और आपको इजी, इजी लैंग्वेज, बिल्कुल इजी लैंग्वेज में आपको समझाया हुआ होता है, होता है, जिसकी वजह से आपको चीजें डील करने में आसानी होती है। अब बात कर लेते हैं कि NCERT kaise padhe। देखिए, सबसे ज्यादा जरूरी बात यही होती है कि हम किसी भी एग्जाम में जब बुक्स पढ़ते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम इस बुक को कैसे पढ़ें, ठीक है, क्योंकि बुक्स सभी पढ़ते हैं और हमें उस तरीके से लेना है कि हमें सबकी भीड़ में नहीं जाना, ठीक है, सबके साथ भीड़ में नहीं चलना, हमें एक अपनी ध्यान, अपनी चीजों को, अपनी एबिलिटीज को ध्यान में रखते हुए चीजों को और क्षमताओं को ध्यान में रखते हुए उन चीजों को लेके चलना है ताकि हमारा एग्जाम भी क्रैक हो सके और हम इजीली चीजों के साथ डील भी कर सके। तो सबसे पहले बात करेंगे कि जब भी आप NCERT पढ़ते हो तो पहला किसी एक सब्जेक्ट, पर्टिकुलर किसी एक सब्जेक्ट को पढ़े, ठीक है। क्यों ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि जब आप एक ही सब्जेक्ट को स्टार्टिंग से पढ़ना शुरू करते हो, जैसे कि आपको पता है सिक्स टू एट के लिए आपका NCERT आपको रेफर की जाती है और यहीं थर्ड से फिफ्थ तक के लिए आपको ईवीएस, सॉरी ईवीएस और मैथ्स के लिए रेफर की जाती हैं। तो हमें इन्हें पढ़ना कैसे है, ठीक है। तो फर्स्ट पेपर की अगर हम बात करें तो आपको ईवीएस और मैथ्स देखने को मिलती है, ठीक है। और यहीं सेकंड पेपर की बात करें CTET के, तो सेकंड पेपर में आपको सिक्स टू एट के लिए एट की बुक्स आपको पढ़नी होती है।
तो सबसे पहला जो मेन फोकस आपका होना चाहिए कि आपको सिस्टमेटिक वे से पढ़नी है बुक। यानी कि अगर आप आज सिविक्स की बुक्स लेके बैठे हो तो जब तक आपकी एट्थ तक की सिविक्स कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक आपको हिस्ट्री उठानी नहीं है, ठीक है। ये मैं इसलिए कह रही हूँ, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जब हम एक ही बुक को पढ़ते जाते हैं तो उससे हमारी जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है वो बहुत ज्यादा बिल्टअप होता जाता है। और ये मानिए कि आपके नोट्स, आपकी हर चीज को ध्यान में रखते हुए आपको नोट्स बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप ऐसे करते हुए चलते हो तो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहला कि आपको जो भी बुक पढ़नी है वो सिस्टमेटिक वे से एक ही बुक पहले एक ही सब्जेक्ट की बुक पढ़ते जाना है। फिर दूसरी चीज आपको जो करनी है वो ये करनी है, फर्स्ट रीडिंग जो आपकी होगी, फर्स्ट रीडिंग हमेशा फास्ट और सिर्फ एक एनालाइज करने के लिए कि इसमें है क्या, ठीक है। ये, ये चीज करनी है कि NCERT books में जो आपको फर्स्ट रीडिंग करनी है वो उसमें ये देखना है कि इसमें है क्या और सिर्फ रीडिंग करनी है, ज्यादा कुछ समझने की कोशिश नहीं करनी, लेकिन कर, फर्स्ट रीडिंग आपको ऐसे करनी है, जस्ट, अ, ऐसे ही नॉर्मली पढ़ते चले जाइए। थर्ड बात करें तो थर्ड पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि जब आप अपनी सेकेंड रीडिंग करते हो किसी भी बुक की, तो सेकेंड रीड, रीडिंग में आपको हाईलाइटर लेके बैठना है या फिर पेंसिल लेके बैठना है या फिर कुछ भी, ठीक है। जब आप सेकेंड रीडिंग करोगे तो सेकेंड रीडिंग में आपको ये होना चाहिए कि आपको इसके अंदर जो जो चीजें आपको इंपॉर्टेंट लग रही हैं, ठीक है, उन्हें एकदम हाईलाइटेड या फिर कह लीजिए पेंसिल से मार्क करते जाना है। देखिए, मैंने कभी भी नोट्स नहीं बनाए, लेकिन मैंने अपनी स्ट्रेटेजीज इस तरीके से करी हैं, इस तरीके से चीजों को मेंटेन करा है कि मुझे नोट्स बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। और इन केस आपको मन, अभी तो जैसे टाइम नहीं है नोट्स बनाने का, तो यही चीज मैं कहूंगी कि बुक में हाईलाइट करते जाइए। इससे क्या होगा, जब आपका एग्जाम आने वाला होगा तो आपको एक लाइन एक अच्छी तरीके से आपको पता चल जाएगा कि हाँ इस चैप्टर में आपके ये ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है कि आपको हाईलाइट करते जाना है सेकंड रीडिंग में, फर्स्ट रीडिंग में नहीं कह रही। फिर थर्ड चीज, फोर्थ चीज जो आपको करनी है, उसमें से आपको ना तो कोई क्वेश्चन छोड़ना, जो बीच बीच में आपके क्वेश्चंस आते हैं ना, सूझो तो जानो, ठीक है, और ये जो क्वेश्चंस आपके बीच बीच में आते हैं, ठीक है, उन क्वेश्चंस को बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। क्यों? क्योंकि वो क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कई बार डायरेक्टली वो पुट अप हो जाते हैं, तो उन्हें, और थर्ड अब आपके जो अभ्यास के बुक, अभ्यास के जो क्वेश्चंस होते हैं उन्हें दोनों को आपको नहीं छोड़ना है। प्लस जितने भी एक्सपेरिमेंट आपके दिए हुए होते हैं उन्हें भी नहीं छोड़ना। और जो जितने भी बॉक्स आपको दिए हुए होते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ कि आपको किस तरीके से रीडिंग करनी है, अगर आपको दिखाई दे तो। देखिए, जैसे आप पढ़ रहे हो ना, तो पढ़ते टाइम आपको हाईलाइट करते हुए जाना है, ठीक है, चाहे वो बॉक्स हो चाहे वो कोई भी चीज हो, ठीक है। कोई क्वेश्चन अगर आपका आता है, जैसे ये करके सीखो जानो, इस टाइप के जो बॉक्स होते हैं इनमें से भी आपके क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो इन्हें भी आपको नहीं छोड़ना, CTET की बात कर रही हूँ। फिर आपको जैसे ये देखिए, इतनी अच्छी बुक्स होती हैं NCERT, अगर आप इन्हें ठीक से पढ़ लीजिए। यहाँ पर, यहाँ ये जो डायग्राम है, इसे अगर आप प्रीवियस ईयर में देखोगे ना तो इसमें से हर साल एक क्वेश्चन आया हुआ होता है, ठीक है। तो ऐसे इन चीजों को आपको बहुत ध्यान रखना है और इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए आपको इस तरीके से चीजें करनी है कि आपके पास टाइम भी कम है और आपको अच्छे से तैयारी भी करनी है। फिर आपका जो अभ्यास के क्वेश्चन आंसर होते हैं, और मैं क्वेश्चन आंसर बीच वाले क्वेश्चन आंसर कौन सी बात कर रही थी, जो आपके ये होते हैं, हाँ, जैसे कि ये, ये एक क्वेश्चन है, क्या आप जानते हैं, इस टाइप के ये जो क्वेश्चन होते हैं, इन क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना, ठीक है, और इन बॉक्सों को भी आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, ठीक है। फिर आपको लास्ट में इसके जो अभ्यास के क्वेश्चन दिए हुए होते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने ये देखा कि जितने भी मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि अभ्यास के डायरेक्टली क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं, तो इन सब चीजों को आपको बिल्कुल नहीं ध्यान, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है और इस तरीके से अपनी चीजें प्रिपेयर करनी है ताकि आपके बेस्ट से बेस्ट चीज, बेस्ट से बेस्ट तैयारी हो चक-, हो सके और आपको चीजें करने में भी मजा भी आए और आपके साथ इजी वे में चीजें हो सके, ठीक है। तो यहाँ ये छोटी सी वीडियो थी हमारी, इसमें अगर आपको इससे भी रिलेटेड कुछ भी चीज़ में डाउट हुआ हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, एज सुन एज पॉसिबल मैं कोशिश करूंगी कि आपके सारे डाउट्स को क्लियर करे जाए। Thank you for watching my video.